तो चलो माय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के साथ में अपनी class 6 polity के चैप्टर नंबर 7 को डिस्कस करेंगे, जो कि है urban administration, यानी कि जो आपका शहरी एरिया होता है वहाँ का आपकी कानून व्यवस्था कैसी होती है और प्रशासन आपका वहाँ पे कैसे काम करता है। तो चलो फटाफट से इसको डिस्कस करते हैं और स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर की रीडिंग को। A city is much bigger than a village and more spread out. अब आप सभी को बताते हैं कि आपने विलेज के इसके बारे में तो पढ़ लिया था, अब बात करेंगे हम अपने शहर को लेकर। और आप सभी को इस बात का भी पता है कि जो आपका शहर है वो बहुत ज़्यादा बड़ा होता है आपके विलेज के कंपैरेटिव में। A city has crowded markets, many buses and cars, water and electricity facility, traffic control and hospitals. अब बताते हैं कि जो आपका शहर है वहाँ पर बहुत ज़्यादा फैसिलिटी लोगों को दी जाती हैं, जैसे कि आपकी बसेस हो गई, कार्स हो गई, टावर, इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज़्यादा वहाँ पे आपको देखने को मिलती हैं। और आपकी इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटी हो गई, ट्रैफिक को कंट्रोल करना हो गया, हॉस्पिटल्स वगैरह हो गए, वहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। Have you ever wonder how is responsible for running all this? तो क्या कभी आपने सोचा कि इन सभी को क्या, कौन सी चीज़ है जो इनको चलाती है और कौन इनका ध्यान यहाँ पे रखती है? Do you know how decisions are made? और क्या आप जानते हैं कि वहाँ पे जो आपके डिसीजन हैं वो कैसे लिए जाते हैं? How the planning is done, और जो वहाँ की प्लानिंग होती है उसको कौन करता है? Who are the people who do all the work, और कौन वहाँ पे लोग होते हैं और कौन वो सब काम को संभालते हैं। Read this chapter and find out some answer. तो इस चैप्टर के अंदर बेसिकली आपको इन्हीं सब क्वेश्चंस के यहाँ पे आंसर देगा। तो चलो फटाफट से अपने चैप्टर को अब स्टार्ट कर लेते हैं ओवरव्यू लेने के बाद। On lazy Sunday afternoon, Mala and their friends Shankar, Jahangir and Rehan are playing a game cricket in the street. तो यहाँ पे बताता है कि कुछ बच्चे अपने दोस्तों के साथ में यहाँ पे क्रिकेट खेल रहे थे इस संडे वाले दिन में। और वो कौन-कौन थे? एक तो था आपका माला और उसके कुछ दोस्त थे, जैसे कि शंकर, जहांगीर, रेहाना। ठीक है, पहले आपको स्टोरी यहाँ पे बताएगा और फिर आपको यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बातें समझाएगा। चलो फटाफट से इसको कंटिन्यू करते हैं। Shankar had bowled a good over and although he nearly managed to get Rehan out, she has still batting. अब आप सभी को बताते हैं कि जो शंकर होता है वो क्रिकेट के अंदर सबसे अच्छा ओवर यहाँ पे डालता है, लेकिन तब भी जो रेहान था वो आउट होने के पास पहुँच जाते, लेकिन वो आउट नहीं होता, वो अभी भी बैटिंग कर रहा होता है। Frustrated, he bowled a short ball and hope she would hit it for an easy catch. और क्या होता है, वो उसके बाद परेशान हो जाता है, उसको आउट करने के लिए एक शॉर्ट बॉल वहाँ पे डाल देता है और वो सोचता है कि जो हमारा यहाँ पे ये आपका ये रेहान है इसको अगर हिट करेगा तो क्या होगा, वो बॉल सीधा उसके हाथ में कैच आ जाएगी। Instead Rehan hit the ball so hard and so high that the street light broke. तब की जो रेहान आपका होता है वो उस बॉल को बहुत तेज से मार देता है, जिससे क्या होता है वहाँ पे जो गली के अंदर स्ट्रीट की लाइट होती है आप सभी की वो टूट जाती है। Rehan screamed, oh no, look at I we done. तो जब भी रेहान बोलते हैं कि क्या मेरे से गलती हो गई और आप सभी भी इस गलती को देखो।
Shankar said, yes, we forget to make a rule that if you break the street light you are automatically out. तभी उनमें से जो शंकर होता है वो बोलते हैं कि हम ये रूल बनाना यहाँ पे भूल गए कि भाई जो भी स्ट्रीट लाइट को तोड़ेगा वो भी ऑटोमेटिकली आउट हो जाएगा। But Mala, Jahangir and Rehan were more worried about what had happen. जबकि जो माला थे, रेहान था और जहांगीर था, उन सभी को इसी बात की चिंता होती है कि जो स्ट्रीट लाइट थी वो टूट चुकी है, अब क्या होगा। And they told Shankar had better stop thinking about the wicket. और वो शंकर को भी बोलते हैं कि तुम अभी विकेट के बारे में सोचना बंद करो और इस प्रॉब्लम को देखो। Last week they had broken Nirmala Mausi window and had spent their pocket money have it replaced. अब बताते कि जो लास्ट वीक था उन्होंने निर्मला मौसी की जो विंडो थी वो तोड़ दी थी, तो उसके लिए उन्होंने पैसे देने पड़े थे निर्मला मौसी को, जिसके लिए उनकी सारी पॉकेट मनी यहाँ पे स्पेंड हो गई थी। Would they have to dish out money again for their pocket? तो क्या अब उनको अगेन से उनकी पॉकेट के अंदर पैसा देना पड़ेगा स्ट्रीट लाइट के लिए? But who would they pay this to? और वो किसको पैसा देंगे हमारी स्ट्रीट लाइट के लिए? To whom did the light on the street belong to, who change them? और जो हमारी स्ट्रीट लाइट थी किससे बिलोंग करती थी और कौन इसको अब चेंज करेगा? Rehan house was the closest and they ran and told the mother had what had happened. Rehan mother said, I will really know these things in a great detail, but I do not that is it in the municipal corporation of the city had take care of the replacing lights. अब जो क्या करते हैं, सभी के सभी भाग के वहाँ पे रेहान का हाउस था, तो उसकी मदर के पास जाके उसको बात बताते हैं कि हमारे साथ क्या क्या चीज़ें यहाँ पे हुई। तभी जो उनकी मदर थी वो बोलती कि मैं ज़्यादा अच्छे से तो नहीं जानती इस बारे में कि आपको किससे पैसे देने होंगे, क्या कुछ करना होगा, लेकिन मेरे को थोड़ा बहुत पता है कि जो आपका म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है वो इन सभी चीज़ों को देखता है और वही जो आपकी लाइट वगैरह है इनको रिप्लेस यहाँ पे करता है। The best person to ask would be the Yasmin Khala. और तभी उसकी मम्मी बोलती है कि जो यहाँ पे यास्मीन खाला नाम की अपनी कॉलोनी के अंदर रहती है वो आपको इस बारे में ज़्यादा अच्छी डिटेल में बात बता सकती है। She just retired from the municipal corporation, go and ask her and Rehan come back home soon. उसके बाद वो बोलती है कि तुम एक काम करो, वो अभी अभी यहाँ पे रिटायर हुई है हमारी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के अंदर वर्क करके, तो तुम उसके पास जाके उससे सलाह लो, उससे बात करो। Yasmin Khala live in a same lane and she has Rehan mother very good friends. और जो रेहान की मदर थी और जो खाला थी दोनों एक दूसरे की बहुत अच्छी फ्रेंड थी, इसलिए वो सभी के सभी बच्चे वहाँ पे चले जाते हैं उससे बात करने के लिए। The children ran to Khala house and when she opened the door they began to tell her what had happened all at once. When they asked about the street light, Yasmin Khala laughed and said there is no one person that you can pay money to. उसके बाद क्या होता है कि वो सभी जैसे ही वो आपकी खाला गेट खोलते तो सभी उसको बताते हैं कि हमारे साथ क्या बातें हुई, अब हमें किसको पैसे देने होंगे इस लाइट की रिपेयरिंग के लिए। तभी खाला बताती है कोई एक पर्सन नहीं है जिसको आप ये पैसे दे सकते हैं, या फिर कोई एक ऐसा पर्टिकुलर पर्सन नहीं है जिसको आपको ये पैसे देने हैं।
There is a big organisation called the municipal corporation. वो बोलते हैं कि बहुत बड़ा आपका संगठन है जिसको हम बोलते हैं municipal corporation that take care of the street light, garbage collection, water supply, keeping street and market clean. जो आपका इन सभी चीज़ों का ध्यान रखता है, जैसे कि आपके गार्डन हो गया और आपके जो गार्बेज कलेक्शन वगैरह यानी कि कूड़ा वगैरह इकट्ठा करना वो भी, और जो स्ट्रीट की लाइट हो गई, पानी की सप्लाई हो गई, आपकी सड़कें वगैरह साफ़ करना, तो इन सभी को कौन देखता है? आपका municipal corporation. I we heard about the municipal corporation. They way put up signs around the city to inform people about malaria, said Mala. तभी जो माला होती है वो बोलती है कि मैंने म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के कुछ आदमियों को देखा था कि वो यहाँ पे बैनर वगैरह लगा रहे थे और बता रहे थे कि भाई आपको मलेरिया से बचना है, मतलब कि वो मलेरिया की अवेयरनेस वहाँ पे फैला रहे थे और बता रहे थे कि आपको इस मलेरिया से बच के रहना है। तो चलो कोई बात नहीं, हम आगे स्टडी करते हैं और आगे जानते हैं अब क्या सीन होता है। Yes, you are quite right. The municipal corporation is also responsible for that disease do not break out in the city. तभी जो खाला होती है वो बोलती है कि आप काफ़ी हद तक सही हैं, जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है उसका ये काम भी रहता है कि भाई कोई भी कोई ना कोई बीमारी हमारे शहर के अंदर ना फैले। It also run schools, hospitals and dispensaries. और वो हमारे स्कूल, हॉस्पिटल और छोटे मोटे क्लिनिक्स वगैरह होती हैं उनको भी चलाता है। And make gardens and maintains them. और जो हमारे गार्डन्स होते हैं उनको मेंटेन भी वो करता है और बनाता भी है, said Yasmin Khala. Then she added, our city Pune is a big city, so there is called municipal corporation. तभी जो खाला एक बात और बता दी है कि जो हमारी पुणे सिटी है बहुत बड़ी सिटी है, इसलिए हम इसको बोलते हैं म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, जो यहाँ पे वर्क को संभालता है। इन स्मॉलर टाउन, यानी कि जो हमारे छोटे टाउन होते हैं वहाँ पे हम इसको क्या बोलते हैं, म्युनिसिपल काउंसिल। तो अब इन दोनों वर्ड्स के डिफरेंस को यहाँ पे याद रखना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात ये है। अब आपको यहाँ पे बोलता है list at least four different task that municipal municipality does. अब जो आपकी म्यूनसिपालिटी कोई तीन काम आपको यहाँ पे लिख के बतानी है तो ये आप खुद से कर सकते हैं या फिर आप मेरे को कमेंट में नीचे लिख के बता सकती हैं। चलो अब आगे बात करें तो बच्चों अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है the ward councillor and administrative staff. तो चलो फटाफट से इसको भी स्टडी करते हैं और आपको एक्सप्लेन करते हैं। Yasmin Khala, I am curious who decide where a park should go. Did you have to make interesting decisions like this when you worked in municipal corporation? Asked Rehan. तभी जो रेहान होता है वो खाला से पूछता है कि जब आप म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के अंदर वर्क करती थी तो क्या आप ऐसा कुछ डिसाइड करते थे कि भाई कहाँ पे पार्क बनेगा, कहाँ पे हॉस्पिटल बनेगा? तो देखते हैं क्या जवाब देती है। No Rehan, I was working in the accounts office of the corporation, so I just work on the pay slips. Cities are usually quite large, so the municipal corporation has to make a lot of decisions as well as a lot of work to keep the city clean. तो वो बताती है कि मैं मेरा जो डिपार्टमेंट था ना वो बेसिकली अकाउंट से रिलेट करता था और जो आपकी स्लिप वगैरह का काम था उसको मैं देखती थी। अब आपको ये तो पता है कि आपका शहर बहुत बड़ा है, इसलिए उसके देख रेख के लिए आपकी जो ये म्यूनसिपल कॉरपोरेशन होती है भी बहुत ज़्यादा बड़ी होती है और इसके अलग अलग डिपार्टमेंट यहाँ पे बनाए जाते हैं अलग अलग काम को यहाँ पे देखने के लिए। The decisions like these are park or a new hospital should be usually made by the ward councillor. और जो आपके ऐसे डिसीजन होते हैं कि भाई आपका पार्क कहाँ होगा, हॉस्पिटल कहाँ होगा, इसको कौन लेता है, वार्ड काउंसलर, ठीक है। The city is divided into different wards and ward councillor get elected. अब बताते हैं कि जो आपका शहर है उसको हम अलग-अलग वार्ड के अंदर डिवाइड कर देते हैं और वहाँ से आपके कौन चुने जाते हैं, ward councillor. The complicated decisions that affect the entire city are taken by the group of councillor. और जो आपके थोड़े कॉम्प्लिकेटेड टाइप के डिसीजन होते हैं, यानी कि आपके थोड़े टफ डिसीजन होते हैं जिससे कि आपकी पूरी पूरी सिटी अफेक्ट हो सकती है, उनको आपकी पूरी की पूरी कमेटी लेती है जिसमें बहुत सारे आपके वार्ड काउंसलर एक साथ बैठ के बात करते हैं। Who form the committee to decide and debate issues. वो क्या बनाते हैं, कमेटी बनाते हैं बातों को रखने के लिए, वहाँ पे डिबेट करने के लिए, और फिर बाद में डिसाइड करेंगे क्या हमें करना है। For example, if bus stand need to be improved और a crowded market place need to have its garbage cleared more regularly और there is a nala और drain that cuts through the city that's need cleaning etcetera. अब यहाँ पे आपको कुछ इंसिडेंट्स बता रखे हैं, जैसे कि भाई एग्जांपल की बात करें तो अगर मानो आपके किसी बस स्टैंड को इम्प्रूव करना है, साथ में अगर कोई आपकी मार्केट में बहुत ज़्यादा भीड़ है उसको साफ़ कराना है वहाँ से, मतलब कि जो अडंगा वगैरह वहाँ पे आपका कूड़ा वगैरह रहता है उसको साफ़ कराना है, या कोई आपके नाले वगैरह को साफ़ कराना है, तो ऐसे डिसीजन आपकी पूरी पूरी कमेटी बैठ के वहाँ पे लेती है। It is these committees for water, garbage collection, street lighting etcetera that decide on the work to be done. तो यहाँ पे आपकी अलग-अलग कमेटी होती हैं, जैसे कोई वाटर की है आपकी, कोई कूड़े वगैरह के बारे में बात करेगी, कोई आपकी वहाँ पे स्ट्रीट लाइट होती है उनको लेकर बात करेगी। ऐसे आपकी बहुत सारी कमेटी वहाँ पे होती हैं जिनको अपने अपने काम की देखरेख करनी होती है और वहाँ पे डिसीजन लेने होते हैं। When the problems are within a ward, then the people who live in the ward can conduct its can contact the councillor. उसके बाद बताता है कि अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम है कि जो किसी एक वार्ड के अंदर है तो उसको हम कैसे सोल्व करेंगे, हमारा जो वार्ड काउंसलर है उससे जाके हम डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। For example, if there are dangerous electrical wire hanging down, the local councillor can help them get in touch with the electric authority. अब मानो कि कोई वायर टूट के नीचे गिर चुकी है, अगर आपको उसको अगेन से लगवाना है तो सीधा जाके आप काउंसलर को बोल सकते हैं, वो आपको ऐसा को कंप्लीट करने में आपकी जरूर हेल्प करेगा। तो चलो आगे बात करते हैं। While the councillor committee and the councillor decide on issue, the commissioner and the administrative staff implement these. अब उसके बाद बताते हैं कि जो आपका काउंसलर था वो तो इस चीज़ों को डिसाइड करेगा, जो उसकी कमेटी थी वो भी डिसाइड करेगी, उसके बाद इनको इम्प्लीमेंट कौन करेगा, जो आपके कमिश्नर होते हैं और जो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ के जो मेंबर्स होते हैं वो इन सभी चीज़ों को क्या करेंगे, इम्प्लीमेंट करेंगे। तो यही बात आपको यहाँ पे बताना चाहता है। The commissioners and administrative staff are appointed, councillors are elected.
और आपको यहाँ पे डिफरेंस भी बताता है कि जो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ होता है और जो आपके कमिश्नर होते हैं, ये तो आपके अपॉइंट किए जाते हैं, यानी कि कोई परीक्षा वगैरह पास करके आपके यहाँ पे आते हैं, जबकि जो आपके काउंसलर्स होते हैं वो क्या जाते हैं, आपके चुने जाते हैं। So how are these decisions made, ask Rehan and who never gave up on her train of thought. अब यहाँ पे बताता है, रेहान पूछता है बेसिकली कि वो डिसीजंस कैसे लिए जाते हैं और क्या-क्या प्रोसेस यहाँ पे बेसिकली फॉलो होती हैं। अब हमको कंप्लीट यहाँ पे एक्सप्लेन कीजिए। Well, all of ward councillors meet and they make a budget and the money is spent according to this. उसके बाद वो बताती है कि जो आपके वार्ड काउंसलर्स होते हैं बेसिकली वो क्या करते हैं, वो बैठते हैं, बजट बनाते हैं और वो डिसाइड करते हैं कि कितना पैसा हमें किस चीज़ के ऊपर यहाँ पे स्पेंड करना है और पैसा उसी ढंग से वहाँ पे लगाया जाता है। The ward councillor try and ensure that a particular demand of their ward are placed before the entire council. और जो आपका वार्ड काउंसलर होता है उसी का काम ये रहता है कि जो वहाँ पे आपके वार्ड के अंदर समस्या है उसको वहाँ पे काउंसिल के अंदर बीच में रखे और उनको बताए कि भाई मेरे वार्ड के अंदर ये समस्या है, मेरे को इतना पैसा दीजिए मेरे वार्ड के अंदर लगाने के लिए। These decisions are then implemented by the administrative staff. और फिर बाद में जो आपके डिसीजन थे इसको आपका जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ होता है वो इसको लागू करता है, वो लगाता है। Said Yasmin Khala, enjoying the questions that the children ask, no adults ask her about the job and the children question provided her an opportunity to relive some of their experience. उसके बाद क्या होता है कि, कि जो अपनी वो खाला होती है वो हमें कुछ एक्सपीरियंस बच्चों के साथ में अपना शेयर करते हैं, जबकि जो उनकी जॉब थी उसके बारे में कोई भी उससे क्वेश्चन यहाँ पे नहीं पूछता। बाकी अब आपको यहाँ पे बोलता है filling the blanks in the sentence below. तो जहाँ आपको यहाँ पे फिलिंग द ब्लैंक्स दे रखे हैं आपको उन सेंटेंस को भरना होगा। मैं एक तो आपको बता दूंगा, बाकी आपको खुद से करना है क्योंकि मैंने आपको ये सभी चीज़ें पहले पढ़ा रखी हैं। अब यहाँ पे बोलता है in panchayat the elected members are called. तो आपको मैंने पंचायत के बारे में पढ़ा था, तो यहाँ पे तो आपका सरपंच होता है और आपके पंच होते हैं जो कि मैंने आपको बताए थे। The city is divided into several ward. ठीक है, ये भी आपको अभी अभी पढ़ा है कि हमने जो हमारी सिटी है वो अलग-अलग वार्ड्स के अंदर डिवाइड होती है और वहाँ से जो आपके वार्ड काउंसलर होते हैं वो चुने जाते हैं। In a municipal corporation the elected members are called. जो आपकी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन होती है वहाँ पे जो आपके चुने गए लोग होते हैं उनको क्या बोलते हैं, तो उसको आपको यहाँ पे फिल करना है, इसको आप खुद से करना। Okay, group of councillor deal with issue that affect the, अब इसको भी आप बता सकते हैं कि भाई जो आपके काउंसलर का ग्रुप होता है वो किस बातों को लेकर, अ, अ, मतलब कि बात करता है, संगठन बनाता है, जब क्या प्रॉब्लम वहाँ पे आ जाती है, मतलब कि किस मुद्दे को लेकर वो बात करते हैं। Elections are held once ever dash year for the panchayat as well as the municipality. और जो आपके इलेक्शन होते हैं पंचायत के और म्यूनसिपालिटी के वो कितने टाइम के अंदर होते हैं, तो इसका भी जवाब आप इजीली यहाँ पे दे सकते हैं।
While the councillors make decisions the administrative staff led by the commissioner does this. तो वो क्या करता है, जो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ होता है वो क्या करता है, इनको इम्प्लीमेंट करता है। चलो मैंने आपको इसका भी आंसर बता दिया, बाकी जो बच गए उनका आंसर आपको खुद से फिल करना है, सर्च करना है, मेरे को कमेंट करके भी नीचे बताना है। तो चलो आगे बात करते हैं। आगे बोलता है how does the municipal corporation get its money. अब क्वेश्चन आता है पैसे का, तो जो हमारी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन होती है आखिर उसके पास पैसा आता कहाँ से है। Providing and running so many services required a lot of money. The municipal corporation collect this in different ways. A tax is sum of money that people pay to the government for the service the government provides. अब यहाँ पे बताते हैं कि जो हमारी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन होती है उसको बहुत सारे काम को देखना होता है, जैसे कहीं हॉस्पिटल बनवाना है, पार्क बनवाना है, कुछ और चीज़ें करनी, कहीं रोड को साफ करवाना है, वहाँ पे जो वर्कर है उनको सैलरी देनी है, तो वो कैसे इसको दे पाएंगे। तो यार उनकी जो मनी होती है वो उनके पास बहुत सारे तरीक़ों से उनके पास आती है। एक तो यार यहाँ पे बताता है कि जो आपकी गवर्नमेंट है जो आपको सर्विस देती है तो उस सभी के लिए वो आपसे क्या लेती है, यहाँ पे टैक्स लेती है। People who own homes have to pay a property tax. भाई जिन लोगों के पास घर होता है उन्हें प्रॉपर्टी टैक्स क्या होना करना पड़ता है, देना पड़ता है। As well as tax for water and other services. वो पानी का भी टैक्स देते हैं और, और भी बहुत सारी सर्विसेज का टैक्स देते हैं। The larger the house the more the tax. और जितना बड़ा आपका घर होगा उतना ज़्यादा आपका क्या होगा, टैक्स होगा। Property tax however from only 25-30% of the money that a municipal corporation earn. और बताते हैं कि जो आपका प्रॉपर्टी टैक्स होता है उससे सिर्फ आपकी जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन होती है वो 25 से 30% तक पैसा कमाती है। There are also tax for education and other amenities. और जो आपकी एजुकेशन होती है और एमिनिटीज़ होती हैं, आपकी ज़रूरी चीज़ें होती हैं, वहाँ पे भी जो आपका टैक्स है लगाया जाता है। If you own a hotel और a shop then you have to pay a tax for this as well. अगर आपके पास कोई होटल है या फिर आपकी खुद की कोई दुकान है तो आपको उसके लिए भी टैक्स देना होता है। Also the next time you go to a see a movie look carefully at your ticket because you pay a tax for this as well. और अगर आप कभी मूवी देखने जाते हो तो आप उसकी टिकट को बहुत ध्यान से देखना, आपको वहाँ पे दिखाई देगा कि आपको इस चीज़ के लिए भी टैक्स देना पड़ता है। Thus, while rich people account for property taxes, a much wider population pay more general taxes. तो इससे हमें यही बात समझ में आती है कि जो हमारे सभी के सभी लोग होते हैं सभी टैक्स देते हैं और हमारा बहुत अच्छा टैक्स हमारे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को यहाँ पे मिल जाता है, जिससे वो हमें सभी को ये अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है। अब आगे बोलता है but the city is so large, जो आपका शहर होता है वो बहुत बड़ा होता है। It must take a lot of people to look after it. Does municipal corporation have a lot of worker. तो यहाँ पे आप सभी को बताते हैं कि भाई आपका शहर बहुत बड़ा होता है, इसका ध्यान रखने के लिए बहुत ज़्यादा लोगों की ज़रूरत होगी। तो जो आपकी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन होती है क्या उसके पास इतने सारे लोग होते हैं? आस्क शंकर। तो ये बात कौन पूछता है? शंकर पूछता है रिहाला से। Curiously he had by now luckily forgotten about the cricket match and his incomplete over. और वो सभी के सभी बच्चे इन बातों में क्या भूल जाते हैं अपने क्रिकेट मैच को और जो भी उनके साथ में मैटर हुआ था उसको। Yes, the work in the city is divided into different departments. So there is the water department, the garbage collection department, a department look after gardens. तो वो उसको यही बात बताती है कि भाई हाँ, आपका जो काम होता है म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के अंदर अलग अलग डिपार्टमेंट के अंदर बांटा जाता है, जैसे कि आपका पानी का डिपार्टमेंट अलग होता है, गार्बेज का अलग होता है, और ऐसे ही आपके और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं। Another to look after the roads, और कोई आपका रोड्स वगैरह को भी वहाँ पे चेक करता है। I worked on the account in the sanitation department. वो बताती कि मैंने अकाउंट का वर्क सैनिटेशन डिपार्टमेंट के अंदर किया है। Said Yasmin Khala and then went to offer the children some kebabs to eat. और तभी क्या करती है, बच्चों को कुछ कबाब खाने के लिए वहाँ पे देती है। तो चलो आगे की बात हम अगले पार्ट के अंदर डिस्कस करेंगे। अब यार आज के पार्ट के अंदर इतना ही। अगर आप अगले पार्ट को मिस नहीं करना चाहते तो हमारे चैनल को फटाफट से जाकर subscribe कर लीजिए। और यार अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक जरूर करना और यार अपने दोस्तों के साथ में इसको शेयर जरूर करना, जिससे यार वो भी घर बैठे बैठे स्टडी कर पाएँ। तो आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।